हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले हैं Renault triber के बारे में। India की सबसे सस्ती 7 सीटर कार है, क्योंकि प्राइस स्टार्ट होता है छह लाख रुपए एक्स शोरूम से और टॉप चला जाता है आठ लाख सत्तानवे हजार एक्स शोरूम तक। भाई सीधे कॉम्पिटिशन देती है अर्टिगा, किया, कैरन जैसी गाड़ियों को, लेकिन प्राइस सुन के आप चौंक गए होंगे ना कि छह लाख रुपए में आपको 7 सीटर कार यहाँ पे मिल रही है। और भाई एक चीज़ और बता दूं, इसको मिल रखी है 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग, तो कम पैसों में आपको 7 सीटर के साथ साथ सेफ्टी भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। अभी आपके सामने इसका second top R X T variant खड़ा हुआ है। आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। तो अभी आप देख रहे हैं इसके व्हाइट कलर को, इसके अलावा ब्लू, सिल्वर, मस्टर्ड, ब्राउन, बहुत सारी कलर चॉइसेस आपको देखने को मिल जाती हैं इस Renault triber के अंदर। ऑटोमेटिक और मैनुअल आपको दोनों ही मिल जाएंगे transmission. इंजन की बात की जाए वो भी आपको सिर्फ एक ही मिलता है, 1 लीटर का पेट्रोल इंजन जो निकाल के देता है 72 बी एच पी की पावर और 96 एन एम का टॉर्क। तो 7 सीटर कार के हिसाब से थोड़ा सा छोटा इंजन है। माइलेज की बात करें तो आराम से 19 से 20 तक का निकाल सकते हैं, आपके चलाने पर डिपेंड करेगा। 2 साल और 50,000 किलोमीटर की आपको मिलती है वारंटी, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। की की बात की जाए तो आर एक्स टी वेरिएंट है, ऐसे कुछ आपको रिमोट सेंटर लॉक की मिलेगी, लॉक अनलॉक के बटन है, पीछे आपको मिलती है रेनो की ब्रांडिंग। जो दूसरी वाली की है उसमें आपको कोई बटन नहीं दिए जाते हैं। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो फ्रंट में देख लीजिए, सेंटर में रेनो की ब्रांडिंग है, रेनो का लोगो, ये इसकी ब्लैक फिनिश में ग्रिल, उसके ऊपर आपको क्रोम एलिमेंट्स देखने को मिल जाते हैं। अगर इसके हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। बगल में आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। नीचे देखेंगे तो कोई आपको डीआरएल वगैरह नहीं मिलने वाले इस वाले वेरिएंट के अंदर। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे देखने को मिलते हैं। नीचे आपको मिलती है सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट। जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वो है एक सौ बयासी मिलीमीटर्स का। ये तो हो गई फ्रंट फेसे की बात। बोनट पे देखेंगे काफी कट्स एंड कीजेस हैं। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रूफ रेल्स, सामने की तरफ आपको मिलता है पावर एंटीना। ये तो गई फ्रंट के बाद। अब चलेंगे इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ नब्बे एम एम लेंथ है, सत्रह सौ उनतालीस एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ तैंतालीस एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको जो व्हील्स मिल रहे हैं वो 14 इंच के रहेंगे, उसके ऊपर आपको मिलते हैं व्हील कवर्स। चलिए आपको पास से दिखाता हूँ। तो ऐसे कुछ आपको 14 इंच के स्टील व्हील मिलते हैं व्हील कवर्स के साथ में। रेनो की ब्रांडिंग, रेनो का लोगो आपको देखने को मिल जाएगा। एम आर एफ का आपको यहाँ पे मिलते हैं टायर। अगर टायर सेक्शन की बात करें तो 165 80 आर फोर्टीन का मिल जाएगा टायर सेक्शन। ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिलेंगे। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट इसी के अंदर है। इलेक्ट्रिक भी आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड अपने हाथों से मैनुअली करना पड़ेगा। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट यहाँ पे देखने को मिल जाती है। यहाँ पे देखेंगे ब्लैक फिनिश में आपको स्टिकर दिए जा रहे हैं, कोई क्लैडिंग वगैरह नहीं है। छब्बीस सौ छत्तीस एम एम का यहाँ पे व्हील बेस मिलता है। ऐसे कुछ आपको मिलेंगे बॉडी कलर डोर हैंडल्स। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा डुअल टोन कलर में। अभी इसको आगे प्रॉपर कवर करते हैं।
रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक एंड उसी के ऊपर आपको मिलता है फ्यूल फिलर कैप, यहाँ से डलवाएंगे पेट्रोल। 40 लीटर की आपको मिल जाती है टैंक कैपेसिटी। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। इस वेरिएंट में आपको वाइपर दिया जा रहा है, डिफॉगर आपको नहीं मिलता है। रूफ के ऊपर आपको मैं दिखा चुका हूँ, यहाँ पे रूफ रेल्स, एंटीने की प्लेसमेंट, यहाँ पे हाइमर शॉप लैम्प, वॉशर की प्लेसमेंट है, वाइपर मिलेगा, डिफॉगर नहीं मिलता है। यहाँ पे रेनो की ब्रांडिंग है, triber की बैजिंग आपको मिल जाती है। रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट है। अगर बात की जाए इसके टेल लैंप्स की, जो आपको मिलने वाले हैं हेलोजन में, टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे रेनो की ब्रांडिंग है। नीचे बम्पर में आपको तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, तीन पॉइंट्स आप देख सकते हैं। यह है इसकी सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट रियर में। नीचे आपको मिलती है स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट, एग्जॉस्ट पाइप है। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे मिलता है मैग्नेटिक बटन। अगर स्पेस की बात करें तो 7 सीटर है भाई, तो यहाँ पे आपको काफ़ी कम स्पेस मिलता है, लगभग चौरासी लीटर्स का। अगर आप इन सीट को फोल्ड कर दोगे तो लगभग बन जाएगा 625 लीटर का। तो ये फोल्डेबल सीट्स हैं, इन यहाँ से आपको लीवर मिलता है इनको फोल्ड करने के लिए। और अगर आप कम लोग ट्रैवल कर रहे हैं, इन सीट को फोल्ड कर लीजिए और आराम से आप अपना सामान यहाँ पर रख सकते हैं, अच्छा खासा स्पेस बन जाता है। अब चलिए इन सीट को अपनी जगह पर लगा देते हैं। फैब्रिक की सीट्स रहेंगी, आप इसमें अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं। ये इसका थर्ड रो देख लीजिए, अभी इसको आगे बैठ के भी कवर करेंगे कितना क्या स्पेस आपको मिलता है। अब चलिए इसके बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट के ऊपर। तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा डुअल टोन कलर में। यहाँ पे ऊपर देखेंगे तो आपको मिलता है डोर ओपनर, चारों बाउंड्री के कंट्रोल्स हैं और एवं के कंट्रोल्स। यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का लीवर, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको मिलता है बॉटल होल्डर। फ्रंट कैबिन में इतना कुछ आपको मिलेगा स्पेस। जो ये आगे वाले हेडरेस्ट हैं वो आपको मिलते हैं फिक्स्ड फैब्रिक की सीट्स। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड। अगर सीट्स दिखाऊं तो ऐसे कुछ आपको डुअल टोन कलर में मिलेंगी। अंडर थाई सपोर्ट की बात की जाए तो इतना कुछ आपको मिल जाता है। कोई भी हाइट एडजस्टमेंट यहाँ पे नहीं है, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे आपको फ्यूल कैप ओपनर, यहाँ पे मैनुअल एबीसी पेडल्स, यहाँ पे आपको हेडलाइट के कंट्रोल मिलते हैं। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं एसी के वेंट्स। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें आपको दिखाते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको दिखता है फ्रंट डैशबोर्ड। ये रही इसकी की, इसको लगाते हैं हम यहाँ पे और ऑन करते हैं इसका इग्निशन। तो इग्निशन को ऑन करते ही आपको यहाँ पे मिलता है फुली डिजिटल क्लस्टर, जैसा कि देख पा रहे होंगे। रेनो की ब्रांडिंग आपको ऊपर देखने को मिल जाएगी। एक तरफ आरपीएम मीटर है, एक तरफ आपको इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज, बीच में आपको एमआईडी, जिसके अंदर आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। सारी चेक लाइट्स हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको उसी के अंदर देखने को मिल जाती है। और इस एमआईडी को आप यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं, trip A, trip B, mileage, range वगैरह सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। बाकी न्यू triber के अंदर आपको पांचों सीट बेल्ट्स के रिमाइंडर आप देखने को मिल जाएंगे। ये तो हो गई क्लस्टर के बाद। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की, जो आपको मिलेगा डीकट शेप में। सेंटर में आपको मिलती है रेनो की ब्रांडिंग, यहाँ पे आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको कॉल के कंट्रोल्स, यहाँ पे वाइपर और इधर आपको दिए गए हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। अगर इसके एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा लीवर, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। सेंटर कंसोल में ऊपर एसी के इवेंट्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको दिया जाता है 8 इंच का touch infotainment system, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth वगैरह सब कुछ आप इसमें चला सकते हैं। बहुत सारी सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी साइड में आपको नॉब वगैरह दिए गए हैं इसको कंट्रोल करने के लिए।
एंड इसका रिवर्स पार्किंग जो कैमरा है अभी इसको दिखाता हूँ मैं आपको। ऐसी कुछ आपको क्लैरिटी यहाँ पे देखने को मिल जाती है इसकी कैमरे की। फोर स्पीकर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। नीचे देखेंगे तो हेडलाइट का स्विच है, यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का बटन, यहाँ पे ट्रैक्शन का बटन, मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स, यहाँ पे कुछ स्पेस। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे 12 वोल्ट का charging outlet, USB port, aux का पोर्ट, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस। और ये इसका 5 स्पीड मैनुअल transmission, आप इसको ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं। मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे दो कप होल्डर्स हैं। एंड साइड में आपको ये बॉक्स मिल जाता है जो कि कूल्ड रहता है, अपनी चीज़ों को जैसा रखेंगे कूल्ड ही रहेंगे। यहाँ पे आपको इसका नॉब देखने को मिल जाएगा। एंड ऊपर आपको मैनुअल डे नाइट IRVM, इधर सनवाइजर में कोई मिरर नहीं मिलता है। अगर कोड वेबसाइट की बात की जाए तो यहाँ पे जरूर दिया जा रहा है। सेंटर में लाइट के कंट्रोल्स हैं जो कि अब एलईडी हो चुकी हैं। यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट है। विजिबिलिटी देखेंगे वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है Renault triber के अंदर। एयरबैग्स आपको यहाँ पे दो ही मिलेंगे। ये तो गए फ्रंट के बाद, अब चलते हैं इसके सेकेंड रो में, वहाँ पे बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो ये रहा इसके door handles, body coloured. And door trim की बात की जाए तो सेम आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे door opener, lock unlock का लीवर, पावर विंडो के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको मिलता है बॉटल होल्डर। सेकंड रो के अंदर आपको इतना कुछ मिलेगा स्पेस, पूरा सीटिंग अरेंजमेंट आप देख लीजिए। पीछे आपको मिलते हैं हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। फैब्रिक की सीट्स हैं जैसे मैं आपको बता चुका हूँ। ऊपर आपको मिलती है रूफ लाइट। एंड अब चलिए अंदर बैठ के देखते हैं स्पेस वगैरह। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है। तो नी रूम देख लो, लेग रूम देख लो और अंडर थाई सपोर्ट भी आपको ठीक ठाक यहाँ पे दिया जा रहा है। बाकी इस सीट को आप पीछे स्लाइड कर सकते हैं जिससे कि स्पेस अच्छा खासा बन जाएगा। अगर थर्ड रो में कोई नहीं बैठा है तो आप इस सीट को पूरा पीछे खिसका दीजिए, आराम से कंफर्टेबली बैठिए। और इसको आप अच्छा खासा रिक्लाइन भी कर सकते हैं जिससे कि आराम से आप कभी लॉन्ग ट्रिप पे जा रहे हैं तो सोते हुए जा सकते हैं। देख लीजिए कितनी अच्छी फ्लैट हो गई है यहाँ पे। और जो सेकंड रो के एसी के वेंट्स हैं वो आपको साइड में पिलर्स पे देखने को मिल जाते हैं। ये देख लीजिए यहाँ पे दिए गए। और triber के थर्ड रो में भी एसी के वेंट्स आ चुके हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और ये कूलिंग बॉक्स जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ पहले ही, यहाँ पे आपको नॉब वगैरह देखने को मिलेगा। यहाँ पे चार्जिंग का पोर्ट है ट्वेल्व का। एंड ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, ये रूफ लाइट जो कि एलईडी हो चुकी है अब। यहाँ पे हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल रहेंगे। और थर्ड रो की बात की जाए तो ये देख लो भाई, इतना कुछ मिलता है स्पेस। अभी आगे बैठ के देखते हैं कितना क्या सीटिंग कंफर्ट यहाँ पे मिलेगा आपको। अब चलते हैं इसके थर्ड रो में। तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। और थर्ड रो में आपको अगर जाना है तो बीच वाली सीट को आपको पूरा फोल्ड करना पड़ता है। उसके लिए आपको यहाँ पे एक लीवर दिया गया है, जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो पूरी सीट जो है अपने आप टम्बल हो जाती है, मतलब फोल्ड हो जाती है। और इतना कुछ आपको स्पेस मिलेगा इसके थर्ड रो में जाने के लिए। अब चलिए अंदर बैठ के देखते हैं। तो ये वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है आगे वाली, आप देख लो भाई स्पेस जो है उतना अच्छा तो नहीं है, बच्चों के हिसाब से तो बेटर है, लेकिन बड़े बैठेंगे ना तो ज़्यादा दूर ट्रेवल करेंगे तो उनको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। और थर्ड रो के अंदर आपको ऐसा कुछ मिल जाएगा, ग्लास पैनल, यहाँ पे ग्रैब हैंडल है, दो दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है।
इधर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको मिलता है ग्रैब हैंडल, ऊपर आपको मिलते हैं एसी के वेंट्स जो कि थर्ड रो में भी आ चुके हैं। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है जिससे कि थर्ड पैसेंजर को कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड। ये तो गई इंटीरियर की बात, एक्सटीरियर की बात। अब बात करेंगे इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो उससे पहले इस सीट को अपनी जगह पे लगा देते हैं। तो भाई प्राइस के अकॉर्डिंग अगर फीचर्स और सेफ्टी देखें ना तो काफ़ी बढ़िया आपके लिए 7 सीटर कार रहने वाली है, बिकॉज इस प्राइस पॉइंट में आपको हैचबैक जैसी कार देखने को मिलती है। सेफ्टी फीचर्स की बात की जाए तो ABS with EBD, central locking, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं 2 एयरबैग्स। अगर आप टॉप के ऑटोमेटिक में जाते हैं तो वहाँ पे आपको मिलेंगे 4 एयरबैग्स। प्राइसिंग की बात की जाए तो अभी आप देख रहे हैं rxt variant को 7,61,000 एक्स शोरूम और लगभग 8,55,000 रुपए की आपको ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। On road prices state to state vary कर सकते हैं, आप अपने शोरूम पे जाके पता कर लीजिएगा। तो ये थी Renault triber अपने segment की 7 सीटर mpv car. कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।